मैं दोस्तों मेरा नाम निते तो जैसे कि आपको पता होगा Samsung की तरफ से Samsung Galaxy A31 लौंच कर दिया गया है 22,000 की pricing रखी गई उस smartphone की और वो इंडिया के अंदर लौंच कर दिया गया और उस smartphone की सबसे बड़ी tagline दी गई है Make in India, Made in India, Assembling in India मलब इंडिया में मैनुफेक्चर हुआ, इंडिया का smartphone नहीं है तो इसे से उसकी hype create की जारी है और मैं इस topic पर वीडियो नहीं बनाना चाहरा था लेकिन बहुत सारे YouTubers की fake reviews देखके मैंने सोचा कि इस पर अपना opinion रखना जरूरी है तो मैं इसलिए यह वीडियो बना रहा हूँ तो जैसे की बात करते हैं, इसके अंदर आपको Media Tech का Helio P65 processor देखने को मिलता है आप इसको compare कर सकते Snapdragon 730G से लेकिन ऐसा कुछ नहीं, यह processor जो आपका 7 Snapdragon 665 से और 675 के बीच का processor है यह इतनी performance आपको देगा और जा तक बात करते हैं, आप Chinese companies को avoid कर रहे हैं smartphone के लिए तो Chinese company को ठीक avoid कीजी आप, लेकिन थोड़ा दिमाग से कीजी तो जैसे की आपको पता हूँ, इसके अंदर display भी अच्छी है, camera भी अच्छा, quad camera setup दे दिया है इसके अंदर अच्छे दे दिया है, बहुत सारे features इसके अंदर अच्छे दे दिये, लेकिन आप चाइना का product नहीं लेना चाहते तो मैं आप और video से जैस्ट कर सकता हूँ जैसे की आपका अगर budget इससे भी कम 22,000 से तो आप A50S की तरफ जा सकते है, उसका design भी अच्छा है और इससे अच्छे better features देखने हो मिल जाते है, उसके अंदर design भी camera भी उसका इससे अच्छा है और अगर आप इसी price में देखना चाहते तो offline जाके आप A70S की तरफ जा सकते हैं, यह 30,000 भी लोन 14 लेगी नपर इसका price कट होगे, यह इसी price में आपको मिल जाएगे, डिल आप offline जाके चेक कर सकते हैं, online तो नहीं मिलेगी, offline आप जाके चेक कर सकते हैं, क्योंकि मैं personally चेक क पता दिया, उसकी तरफ जा सकते हैं, तो उमीद आपको वीडियो पसंद आए, और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, यह पहला आइकन को प्रेस कीजिए, थैंक्स पर वचिंग इस वीडियो को